सोचा तो था घर जाके मिलेंगे, लेकिन वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो हम पहुंच चुके हैं घर।
हाँ जी।
चलिए।
ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟ ਦੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਆ?
अंदर दी। तो दोस्तों पहुंच चुके हैं हम Wellington में। तो अभी फेरी में ही है, फेरी में गाड़ियां जो आगे वाली निकलेंगी पहले आप देख लीजिए, तो लगी हुई हैं गाड़ियां और लगेंगे अभी। पिछली बार तो एक घंटा लग गया था बैठने के बाद भी निकलने में। अब देखते हैं जल्दी निकलेंगे तो जल्दी घर पहुंचेंगे। और आज का हमारा जो फेरी से सफ़र है घर का, वो साढ़े तीन घंटे का है। चार साढ़े चार घंटे लगा के चलिए, आराम से चलेंगे। अंधेरा है क्योंकि पूरा रात में सफ़र होने वाला है, तो इसीलिए टाइम ज़्यादा लगेगा। और बच्चे साथ में हैं, बच्चों को हमने फेरी में हमने दिखाया कि हमने क्या खाया था। कॉलीफ्लावर जो पकौड़े से खा लिए थे, पाई खा ली थी, लेकिन साढ़े तीन चार घंटे हो गए हैं। उसके बाद अब फिर बच्चों को लगी है भूख, और हमारे पास दो मफिन जो मैंने पहले ले लिए थे, कुछ बनानास ले लिए थे और थोड़ी कोल्ड ड्रिंक जो फ्रिज में पड़ी है। तो थोड़ा बहुत फूड है घर तक पहुंचने के लिए। अगर ज़्यादा भूख लगी तो रास्ते में ख़रीद लेंगे। लो जी, कुछ समय वेट करने के बाद हम अपनी गाड़ी जो है शिप में से निकाल रहे हैं। ये शिप के अंदर ही है, डेक थ्री है। ये देखिए कैसा लगता है अंदर से, रूफ देख लीजिए आप। ये पूरे शिप की रूफ है, काफ़ी स्ट्रांग बनाई होगी क्योंकि ऊपर भी इसके गाड़ियां ही रुकी हुई होती हैं। तो धीरे धीरे करके वो भी निकल रही हैं। ये देखिए बड़े बड़े ट्रक भी अपनी चाल चलते जा रहे हैं। तो अब जो मसला है वो हमें है Wellington शहर से निकलना है क्योंकि छुट्टी का समय हो चुका है। पाँच बजे जो है छुट्टी हो जाती है और उसके बाद छः सात बजे तक सभी ऑफिसेज बंद होते रहते हैं और जो रोड्स पर ट्रैफिक है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। और अभी जो गर्मी के दिन आए नहीं हैं तो थोड़ी थोड़ी सर्दी वाले दिन ही हैं, तो अंधेरा बाहर होने वाला है और ट्रैफिक भी बढ़ने वाला है। और हमारे पास थोड़ी सी बड़ी गाड़ी है जो कि हम बहुत ज़्यादा तेज़ी से चला नहीं सकते, तो इस कैंपर वैन को थोड़ा धीरे से एक बार Wellington से highway पे चढ़ जाएं, उसके बाद फिर आराम से घर की ओर चले जाएंगे। और आज वेदर भी काफ़ी ख़राब बताया हुआ है, होपफुली इतना ज़्यादा ख़राब ना हो कि हमें मुश्किलों का सामना करना पड़े। ये देखिए फेरी से हमारी हो चुकी है एग्ज़िट। तो ये सारे का सारा एरिया जो है ना पोर्ट का एरिया है। यहाँ पे समुद्री जहाज आते हैं और जो व्यापार होता है Wellington के थ्रू यहीं से ही होता है, जो समुद्री जहाज के थ्रू होता है। तो अब हमारी एग्जिट हो चुकी है जी पोर्ट से। तो अब हमें highway ढूंढना है। मैप्स बता रहे हैं कि highway जो जहाँ से पाँच मिनट की दूरी पे है और सिटी सेंटर भी इसके पास ही है, क्योंकि जब हम रुके थे सिटी सेंटर में रुके थे और छः मिनट की ड्राइव थी। तो इसीलिए Wellington जो है ना पोर्ट जो है, जो आपकी फेरी है, तो सिटी सेंटर अगर आप रुकते हैं तो ध्यान में रखिएगा, ज़्यादा दूर नहीं है, आप आसानी से यहाँ पर पहुँच सकते हैं अपनी गाड़ी से या फिर टैक्सी लेकर, कोई ज़्यादा दूर नहीं है।
सड़क पे आप देख सकते हैं अंधेरा हो चुका है, पानी के छींटे जो है आप हमारी जो विंड स्क्रीन है उस पर देख सकते हैं, मैंने वाइपर चला दिए हैं। थोड़ी थोड़ी बरसात है जो शुरू हो चुकी है और Wellington इस जो काली रात में काफ़ी सुंदर लग रहा है, जो लाइटें जगमगा रही हैं, कुछ बड़ी बिल्डिंगें भी दिखाई दे रही हैं। अब हमें यहाँ से लेना है जी टर्न और मोस्टली जो रोड्स हैं ना यहाँ पे वन वे रहते हैं, तो काफ़ी ध्यान से चलानी पड़ती है। अगर आप वन वे में चले गए तो आप लॉस्ट भी हो सकते हैं। दोस्तों ये जो हमारा Vlog है ना, लास्ट Vlog होने वाला है। इस सीरीज़ ने आपने काफ़ी प्यार किया है, तो ये Vlog हमारा लास्ट है जो कि कई दिन में हम शूट करने वाले हैं। आज घर पहुंचेंगे, फिर गाड़ी को लौटाना है, सभी इसी में ही शूट करके आपको एक Vlog बना के दिखा देंगे। तो इस लास्ट Vlog से मुझे आशा है कि आपसे बहुत प्यार मिलेगा। अगर आप फेसबुक पर हमारे व्लॉग्स देखते हैं तो प्लीज़ यूट्यूब पे जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यूट्यूब पे आते रहेंगे। फेसबुक का मुझे श्योर नहीं है मैं कि आगे डालूंगा या नहीं, रिस्पॉन्स पे पता चलेगा। अगर अच्छा रिस्पॉन्स रहा तो फेसबुक पे डालूंगा। ये जो आप बिल्डिंग दे रहे हैं ये स्काई स्टेडियम है Wellington का, जहाँ पे इंटरनेशनल जो क्रिकेट मैच होते हैं ना, बड़े-बड़े मैच यहाँ पे होते हैं। तो हम स्काई स्टेडियम के पास से गुजर रहे हैं। काफ़ी लंबा ये स्टेडियम है, काफ़ी बड़ा स्टेडियम है। अब मुझे लगता है कि मैं थोड़ा सा लॉस्ट हो चुका हूँ, बातों बातों में पता नहीं चला। लगता है कि जाना था दूसरी ओर, क्योंकि मैप्स बता रहे हैं कि अब हमें आगे चल के टर्न लेनी है। क्योंकि देखिए ये दूसरी फेरी वाला जो है ना, आपको इंटर आइलैंडर फेरी दिखाई दे रही है, ये दूसरा रास्ता आ चुका है। क्योंकि यहाँ से तो फेरी चलती है, यहीं से तो हम चले थे। 20-25 मिनट चलने के बाद अभी भी वही है, तो हमने जो गलत टर्न ले ली है। तो इसीलिए मैं कह रहा था कि Wellington शहर से निकलना थोड़ा सा, अगर रात का समय है, अगर एक भी रोड गलत हो गया तो आप फिर वही वापस आ जाते हैं। अब घूम के आधा घंटा लगेगा highway पे पहुंचने के लिए, जो कि पाँच मिनट का बता रहा था, तो घूम के जाना होगा। ये देखिए अब यहाँ से मैं यू टर्न लूंगा। ये कोई रोड वगैरह नहीं है, ये ब्रिज के नीचे से अब मैं यू टर्न ले रहा हूँ। यहाँ पे टैक्सी और पार्किंग ही पार्किंग है। होपफुली यहाँ से निकल जाऊँ, अगर या निकल जाएंगे यहाँ से, क्योंकि होपफुली कोई पुलिस वाला या कोई ट्रैफिक वाला हमें ना देखे और ना ही यहाँ पे कैमरे हों, तो फाइन वगैरह नहीं तो ये घर पे ही भेज देते हैं। तो काफ़ी केयरफुल रहना पड़ता है। तो हाँ, ये है एग्जिट, यहाँ से एग्जिट लेंगे। ऊपर जो चल रही है ना गाड़ी, ये शायद जो पुल वाली है, ये मुझे highway लगता है कहीं। यह अगर एग्जिट यहाँ से मिल गया तो highway पे किसी तरह बस पहुँच जाएं अब। तो हाँ जी, ये निकल गए हम। तो ऐसा भी हो जाता है कई बार, आप अब वहीं चक्करों में घूमते रहते हैं और <laughs> जाना कहीं होता है लेकिन आप वहीं घूम ही जाते हैं। Wellington के highway हमें रास नहीं आए। लास्ट बार जब हमारा टायर पंचर हुआ था, इतनी जो हमें प्रॉब्लम आई थी वो भी Wellington के highway पे आई थी।
अभी रास्ता गुम हुए, वो भी Wellington में गुम हुए। Wellington लगता है कि हमें सुखा नहीं रहा, हमें भा नहीं रहा। अभी अभी क्या हुआ था, मैं शूट नहीं कर पाया। एक ट्रक वाला जो था ना, बिल्कुल साथ साथ चल रहा था, हंड्रेड की स्पीड थी और बिल्कुल आगे चल के ना डबल लेन थी, तो आगे चल के एकदम से सिंगल लेन हो गई। गलती मेरी भी है कि मैंने पढ़ी नहीं और जैसे उसने भी धीरे नहीं किया ट्रक वाले ने भी, तो मैंने बहुत ही जो ब्रेक लगाई है ना तेज़ी से, जिससे कि सारा सामान आगे आ गया, बच्चे भी बेल्ट वगैरह लगी थी, सेफ हैं हम। लेकिन क्या हुआ कि इतनी तेज ब्रेक लगाने से ताकि ट्रक निकल जाए उस सिंगल लेन में, हम थोड़ा पीछे हो जाएं ट्रक से, ट्रक ट्रक भी डबल था, तो काफ़ी मुश्किल से बचाव हुआ, काफ़ी तेज ब्रेक लगाकर बचाव हुआ, तो चलो बचाव हो गया। Wellington के highway सच में नहीं रास आए। तो ये देख लीजिए हम highway पे आ चुके हैं। तो अभी तो तीन लेन है, लेकिन पीछे जाके सिंगल लेन है। इन तीन लेन बनने से पहले जो डबल लेन से सिंगल लेन हो गई थी, वहाँ पे ये हुआ। कोई बात नहीं, अब आराम से चलाएंगे। मैं तो सोचा तो था घर जाके मिलेंगे, लेकिन वेदर बहुत ज़्यादा ख़राब है। मैंने कहा दिखा दूँ, इतनी तेज़ हवा चल रही है कि क्या बताएं, बरसात हो रही है। और ये वैन इतनी हाई रूफ वाली होने की वजह से ना बहुत मुश्किल से चलाई जा रही है। हंड्रेड की स्पीड है और मैं सिक्सटी सेवेंटी पर चला रहा हूँ। अभी तक तो हम घर कब के घर पहुँच जाते, लेकिन अभी भी एक घंटा बचा है क्योंकि मैं इतनी तेज़ चला नहीं पा रहा हूँ वैन जितनी की स्पीड लिमिट है। तो होपफुली हम सेफली घर पहुँच जाएं, बस अब तो यही है, क्योंकि बरसात और इतनी तेज़ हवा, पामस्टन के पास तो बहुत ज़्यादा तेज़ हवा थी। तो हम पहुंच चुके हैं घर। तो घर पहुंचने के बाद हम बेड में लेट गए हैं, आधा घंटे से ऊपर हो गया है। तो अब आती है बारी सोने की। तो कल को हमें गाड़ी लौटानी है और इसको वैक्यूम वगैरह करके देना होता है, तो हम वैक्यूम कर रहे हैं। गाड़ी ना हमारे पास दो हफ्ते रही, तो बच्चों ने यूज़ किया। आप देख रहे हैं कि पूरी काफ़ी जो है ना हाँ डस्ट वगैरह जम गई और काफ़ी हमने चलाई भी है गाड़ी, काफ़ी थाउजेंड किलोमीटर में हमने चला दी है। तो इसीलिए हम इसको अच्छे से साफ़ करके देना होता है।
Okay, yeah.
अगर आप साफ़ करके नहीं देते गाड़ी तो क्या होता है कि आपके जो 250 हैं शायद वो आ, काट लेते हैं और खुद साफ़ कर लेते हैं। क्यों 250 देने हैं? आज का समय हमारे पास है, कल को गाड़ी जो है वापस देनी है, तो एक्स्ट्रा समय है। मैंने मेरे पास आज कुछ करने को भी है नहीं, तो मैं गाड़ी को साफ़ करके उनको दे दूंगा।
Yes, you can.
ये वो गैस होब है जो चले ही नहीं, एक ही चलता था, लेकिन देखिए मैंने साफ़ करके इनको नए जैसा बना दिया है और कितना चमक रहे हैं। ये इनकी किचन सी गाड़ी थी।
ये गाड़ी मैंने ना Auckland से हायर की थी, जो कि यहाँ से 400 किलोमीटर के करीब है और मुझे छः घंटे लग जाएंगे वहाँ ड्राइव करके जाते हुए, जो कल को मैंने जाना है और उधर से वापसी की मेरी फ़्लाइट है। तो ये देखिए सीट्स वगैरह मैंने सारी जो है ना वॉश कर दी, वो टॉयलेट है, टॉयलेट वगैरह भी कर दी है। अब इसको बाहर से वॉश करके एकदम से चकाचक कर देंगे इस गाड़ी को। तो गाड़ी को कर दिया है हमने वॉश। ये रेंटल कार कल हमें वापस करके आनी है। मैं जाऊंगा सुबह चार बजे निकलूंगा और इसे वापस करके फिर मेरी फ़्लाइट है Auckland से। Auckland इसको रिटर्न करना है और फ़्लाइट से वापस आ जाऊंगा। तो इस तरह हम ट्रिप का एंड कर रहे हैं। आगे से मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि आगे से अगर रेंट करनी हो तो बड़ी करेंगे, जिसमें प्रॉपर बेड हो, ये नहीं करेंगे। तो ये तो वैन की तरह थी, बच्चों के साथ थोड़ा हार्ड हो गया अगर गाड़ी में ही जाते, क्योंकि अगर होटल बुक करने हैं तो फिर इसका पैसा क्यों देना है। फिर अपनी गाड़ी जो कि कंफर्टेबल है, काफ़ी आराम से चलती है और ये इतनी बड़ी गाड़ी है, इसका नॉइस भी काफ़ी है, तो अपनी गाड़ी में जाना काफ़ी बेहतर है। तो नेक्स्ट टाइम ये एक एक्सपीरियंस के लिए था कि कैसी रही, पर मैं आपको बता दूं कि अपनी गाड़ी आपकी बेटर रहेगी अगर आप होटल्स में रुकते हैं। अगर दो जाने हैं, बच्चे नहीं हैं तो ठीक है, अगर बच्चे आपके साथ हैं, वो मूवमेंट बहुत चाहते हैं, तो उसके लिए आप अपनी गाड़ी ले जाएं और होटल ही बुक करें। लो जी, एक और स्टॉप लिया है। पहले मैंने टापू में लिया था, वहाँ पे गैस डलवा ली थी। अब आ गया है टोकोरुआ, तो यहाँ पे भी स्टॉप लिया है, पाँच दस मिनट यहाँ पे रुकते हैं और उसके बाद चलेंगे आगे की ओर। तो साढ़े पाँच घंटे की ड्राइव करने के बाद मैं पहुंच चुका हूं इनके डिपोट पे, जहां पे मैंने गाड़ी को रिटर्न करना है। एलिमेंट जो वाले थे इनसे गाड़ी ली थी, तो ये देख लीजिए गाड़ी जो है नाइस एंड टाइडी करके हमने इनको वापस कर दी है। और जो अपना बॉन्ड था मैंने दिया था वापस लेके मैं पहुंच चुका हूं एयरपोर्ट में। तो एयरपोर्ट से यहाँ से मुझे फ़्लाइट लेनी है और अपने शहर जो नेपियर है जहाँ पे पहुंचना है फ़्लाइट के ज़रिए, और फ़्लाइट में सिर्फ एक घंटा ही लगना है, कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो अब चलते हैं हमारी जहाज़ की ओर। तो ये रहा जी हमारा जहाज़, बैठ गए और अब पहुंच चुके हैं नेपियर एयरपोर्ट पे। जल्दी जल्दी आपको सब कुछ दिखा रहा हूँ। तो मुझे Jass यहाँ पे लेने आ रही है, ये हमारी गाड़ी आ चुकी है मुझे लेने के लिए। चलिए
ਇੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟ ਦੀ ਪਾਰਕਿੰਗ ਆ?
पंद्रह दी। तो लो जी पहुंच चुके हैं, गाड़ी दे दी है। तो आज हमारी जो असल में हॉलीडेज़ ख़त्म होती हैं, तो Jass मुझे लेने आ गई थी। अब आ गया है Sehaj को बाथरूम जाना था तो वो एयरपोर्ट पे बाथरूम करने गए हैं। तो आज हमारी जो ऑफिशियली हॉलीडेज़ ख़त्म होती हैं। अगर आपको ये हमारा ट्रिप पसंद आया, हमारी ये छोटी सी कोशिश पसंद आई, तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। और हम आपको जल्द ही मिलेंगे एक नई सीरीज़ में, नई वीडियो में। तब तक के लिए take care, till then good bye.